गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा और welcome है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो यानी सुबह का वक्त है और सुबह के छः बजे हैं और उस वक्त मैं रिकॉर्डिंग ले रही हूँ क्योंकि मुझे स्कूल भी जाना है। तो मुझे घर आते वक्त साढ़े बारह बज जाते हैं। यानी इतनी धूप होने के बाद वीडियो भी अच्छा नहीं निकलता। ये छोटी सी हाइड्रेंजा की कटिंग है और यहाँ पर देखिए क्रॉसेंड्रा पर बहुत ही प्यारे ब्लूम हुए हैं। तो जैसे मैंने यानी पिछली वीडियो में आपको प्लांट दिखाया था येलो अबोली का जिसे क्रॉसेंड्रा भी कहते हैं, और ये सारे मेरे विंका। तो देखिए सुबह के वक्त ये नज़ारा बहुत ही प्यारा और ब्यूटीफुल लगता है, क्योंकि जैसे जैसे मेरे विंकास खिल रहे हैं तो उतना मेरा गार्डन इस धूप में भी बहुत ही प्यारा लगता है। तो इस तरह से सारे विंका सजे हुए हैं। तो और भी छोटे-छोटे जितने भी प्लांट थे और इसकी सीडलिंग भी मैंने आपके साथ शेयर की थी। तो आज का जो वीडियो हो है वो वही है कि सीडलिंग की Repotting कैसे करते हैं। और ये मेरे ऑनलाइन बुलाए हुए अडेनियम के प्लांट, जिस पर देखिए कलियाँ बहुत सारी बनी हुई है, तीन-तीन कलियाँ हैं। और ये वाइट फूल तो कुछ अलग ही खिल रहा है अडेनियम का। तो ये देखिए मेरे ये सॉरी चिली के प्लांट है। तो इसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है और बहुत बड़े हो चुके हैं, तो इनको रिपोर्ट भी करना था। तो ये इस तरह की होगी। और ये है मेरे मैरीगोल्ड के प्लांट, तो ये मुझे राघवेंद्र जी ने भेजे थे। तो इस प्लांट पर ऐसी कुछ पत्तियाँ अगर वाइट सी दिखती है या कुछ उन पर पेस्ट का अटैक दिखते हैं तो वो पत्तियाँ आप काट लें। आ, तो ये देखिए ये दूसरा कलर, तो इस तरह से मिक्स सीड्स मैंने लगाए हैं। तो थोड़े से ही सीड्स मैंने लगाए थे, आ, क्योंकि मैंने जैसे आपको कहा था कि मैं एक ही बार में पूरे सीड्स नहीं लगाती और यानी कुछ सीड्स पहले डालती हूँ और बाद में जब ये अच्छे लग जाते हैं उसके कुछ महीनों बाद में बाकी सीड डालती हूँ। तो इस तरह से अगर जर्मिनेट नहीं होते तो हमारे पास दूसरे जो सीड्स है वो यानी बाकी रहते हैं। तो इस तरह से देखिए ये प्लांट पर इस तरह से फूल आते हैं। इसे हम मराठी में काटे कोरंट कहते हैं और इसका नाम है बर्लेरिया। तो इस तरह से बहुत ही प्यारे प्यारे फूल इन पर आते हैं और इन्हीं के जो सीड्स निकले थे तो वही मैंने कलेक्ट करके रखे थे। सॉरी उसी एक छोटे से ग्लास में डाल दिए थे कि लगते हैं या नहीं ये देखने के लिए। तो ये सारे प्लांट मेरे अच्छे से जर्मिनेट हो गए और ये इसका मदर प्लांट है। तो इस पर ही सीड्स बने हुए थे और इसकी मैंने कटिंग लगा थी, थी जो आपको दिखाई दे रही है। तो इस तरह की इसके मेरे पास अभी चार कलर हो गए हैं, ये रेड, पिंक और ये पर्पल और वाइट। तो इस तरह के ये बहुत ज़्यादा इनमें फूल आते हैं और ये फूल खिलते हैं विंटर सीज़न में और बहुत बड़ा प्लांट होता है और बहुत बुशी प्लांट होता है। और ये है मेरी गार्डन सॉइल। तो भी अभी तो इसमें रेत को कंपोस्ट और कोकोपीट सब मिक्स है, लेकिन आपको ये डालना है अगर नहीं है तो सेवन वन का आपको रेशियो लेना है, यानी सेवन पार्ट मिट्टी, one part compost, one part one part sand और वन पार्ट कोई भी यानी रेत। तो इस तरह से ये सॉइल मिक्स मैं बना के रखती हूँ और इसमें थोड़ा सा मैंने अभी सिर्फ गोबर की खाद यानी कंपोस्ट डाली है और फंजीसाइड डाला है, बाकी कुछ भी नहीं डाला है। तो क्योंकि ये मेरी विंटर सीज़न की फ्लावर की सारी मिट्टी है तो इसमें बहुत सारे फर्टिलाइज़र पहले ही मिलाए मिलाए हुए हैं, यानी दो तीन महीने हमारे प्लांट रहते हैं विंटर सीज़न के, तो इसकी जो मिट्टी है वो बहुत ही फर्टिलाइज होती है। तो इस तरह से देखिए ये छोटा सा ग्लास है, तो इसमें मैं इस सीडलिंग को शिफ्ट करूँगी। तो सबसे पहले इनमें पानी डालिए और मुझे स्कूल की भी जल्दी है तो इसलिए मैंने इसे निकालने के लिए कुछ भी नहीं लिया, नहीं तो आ, कोई भी नोकदार चीज़ ऐसी लीजिए जिससे ये हमारी कटिंग इजी से निकल जाए। तो अभी इसमें हम यानी इसको हमने गीला कर दिया है पानी डाल के, तो ये बहुत इजीली निकल जाती है। तो नीचे के जो भी पत्ते होते हैं वो आप निकाल लें, क्योंकि ये मिट्टी को यानी टच नहीं करनी चाहिए। इस वजह से क्या होता है, हमारे पौधे में फंगस लगने का डर होता है। तो इस तरह से थोड़ी सी रूट हमने बाकी रखी थी मिट्टी और ऊपर से मिट्टी डालने के बाद इसे अच्छे से इस तरह से लगा लीजिए। तो इनमें बहुत ही प्यारी ब्लूम होती है। तो ये जो प्लांट होता है इसे हम हैंगिंग में भी लगा सकते हैं, ये बर्लेरिया का प्लांट। और देखिए इसमें पानी डालने के बाद थोड़ा सा, कोई भी जब आप सीडलिंग लगाते हैं तो बहुत सारे लोगों का कहना है कि उन, उनकी सीडलिंग लगाने के बाद सूख जाती है। तो जैसे ही आप कोई भी कटिंग या कोई भी सीडलिंग लगाते हैं तो थोड़ा सा देखिए प्लांट लगाने के बाद उसे अच्छे से थोड़ा प्रेस कीजिए। इस वजह से क्या होता है कि वो मिट्टी को अच्छी तरह से वो यानी बंध जाती है मिट्टी के साथ और हमारी हमारा जो पौधा है वो रूट यानी मिट्टी मिट्टी में रूट अपने जमाने लगता है। तो इस तरह से धीरे धीरे से बिल्कुल सॉफ्टली ये निकालेंगे और जैसे आ, मेरी मिट्टी जो होती है वो बिल्कुल ही वेल ड्रेन होती है। तो इस तरह से यानी बहुत इजीली इसमें से प्लांट भी निकाल सकते हैं। देखिए बिना रूट को डैमेज किए हुए ये सारे प्लांट इजीली निकल रहे हैं। तो इस तरह से इसकी भी पत्तियाँ हम निकाल लेंगे और जहाँ यानी थोड़ी सी रूट को जगह मिलनी चाहिए फैलने के लिए, एकदम ऊपर लगाएंगे आप तो ये पौधा यानी बढ़ता जाएगा और छोटे से पॉट में बिल्कुल आपको कुछ ही दिनों में दूसरे बड़े पॉट में शिफ्ट करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप थोड़ा-थोड़ा मेजरमेंट लेके इस तरह से अपना गार्डन का काम करते रहिए। तो अभी मैं सारे जो भी मेरे पास सीड्स है वो मैं लगा लूँगी और इसकी अपडेट भी मैं आपको देती रहूँगी, जैसे मैंने बाकी प्लांट की मैं अपडेट देती हूँ। और कुछ दिनों के बाद यानी जब फूल लगे हुए होते हैं तो वही प्लांट मैं आपको दिखाती रहती हूँ और बाकी जो मैंने रिपोर्ट किए हुए हैं वो प्लांट सभी रह जाते हैं। दिखाने के लिए तो बहुत सारे प्लांट हैं मेरे गार्डन में, लेकिन वही कि जब फूल आते हैं तभी मैं वीडियो बनाती हूँ और उनको वीडियो में लेती हूँ। और इस तरह से देखिए इस पर पेस्ट का अटैक हुआ है, तो ऐसे जो पत्ते होते हैं वो सबसे पहले निकाल लेने चाहिए। और धीरे-धीरे सारे प्लांट्स को मैं ऐसे ही रिपोर्ट करूँगी।
और जो गेंदे के प्लांट है, मैरीगोल्ड के प्लांट है, उन्हें मैं एक ही गमले में अभी तीन तीन पौधे लगाऊँगी। क्योंकि क्या हो हुआ है कि मेरे यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम जैसे मैंने कहा था कि चल रहा है और जगह जगह अभी बिल्कुल भी नहीं है। तो नहीं तो मैं, मुझे तो सिर्फ़ एक पॉट में एक ही पौधा लगाना बहुत पसंद होता है। तो हमारे यहाँ पता नहीं क्यों इनके गेंदे के प्लांट पर हमेशा जो स्पाइडर माइट कहते हैं, वो बीमारी लग जाती है। पता नहीं क्यों तो बहुत बार मैंने लगाया लेकिन वो बीमारी लगती है। कुछ इस पर मैं स्प्रे भी करूँ फिर भी लगती है। तो ऐसा क्यों होता है? तो इस बार देखते हैं कि इन प्लांट का क्या होता है। तो सबसे पहले जो पौधे थे वो मेरे यहाँ अच्छे से ग्रोथ हुए, लेकिन जैसे मैंने बाद में लगाए तो वो सारे जो पौधे थे वो स्पाइडर माइट के अटैक से यानी मेरे कुछ ही दिनों में सूख गए। तो इस तरह से इन प्लांट को मैं शिफ्ट कर रही हूँ, इनकी Repotting कर रही हूँ। तो बहुत इजीली ये आप कर सकते हैं बिना रूट को डैमेज किए हुए। और इस तरह से देखिए ये भी प्लांट हमारा इस तरह से बिल्कुल सेट करना है। तो अभी छोटे-छोटे पौधे हैं तो ये जल्दी जगह बना लेते हैं और सेटल हो जाते हैं। तो इस तरह से ज़्यादा बड़े पौधे होने पर ये थोड़ा सा प्लांट स्ट्रेस में जा, चला जाता है कोई भी। तो इस तरह से मैं छोटे से ग्लास में भी क्यों ना हो लेकिन उसे मैं रिपोर्ट कर देती हूँ, एक ही जगह पे नहीं रखती, क्योंकि बाकी सभी प्लांट के जो रूट होते हैं एक जगह पर होने से वो आपस में ही मिल जाते हैं और उस तरह फिर उनको निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए इस हाइट के जब प्लांट होते हैं तभी मैं सबको अलग-अलग कर देती हूँ, फिर इन्हें अच्छे से ग्रोथ होने में मदद मिलती है। तो इस तरह से हर प्लांट को आप रिपोर्ट कीजिए। और सभी लोग पूछते हैं कि नर्सरी से प्लांट लाए हुए हमारे मर जाते हैं, तो थोड़ी सी जो मैं सॉइल जैसे बनाती हूँ, सॉइल मिक्स जैसे बनाती हूँ, तो उसी तरह का रेशो लेकर अगर आप सॉइल तैयार करते हो तो आपके कोई भी पौधे नहीं मरेंगे। तो देखिए मैंने जैसे आ, कहा था कि सेवन वन का रेशो लेना है, यानी सेवन पार्ट मिट्टी, one part cocopeat, one part compost, one part sand. तो ये लेने के बाद ये इस तरह से सॉइल बन जाती है और बहुत ही ईजीली आपका पौधा बहुत हेल्दी ग्रो हो जाता है। तो इस तरह से सारे प्लांट को मैं लगा लूँगी और थोड़ी सी मिट्टी कम पड़ रही है तो इसमें ये डाल दूँगी अच्छी तरह से और इसे पानी डालूँगी और चार पाँच दिनों तक मैं इसे शेड में ही रखूँगी, इसे धूप नहीं लगने दूँगी और फिर हल्की धूप में बाहर निकालूँगी और उसके बाद अभी तो शेड में ही रखना है। तो फ्रेंड्स आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।